हे गाइस, अगर आपने अभी तक आपके अपने YouTube channel unique medicine को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें, घंटे के बटन को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लें और इसके साथ ही वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लास्ट में लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे maxtra S nasal spray के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आजकल मौसम चेंज हो रहा है, गर्मियों से सर्दियों की तरफ हम बढ़ रहे हैं और अचानक से मौसम में जो चेंजिंग हुई है इसकी वजह से हमारे बच्चों को बहुत ज़्यादा जो है nasal प्रॉब्लम्स, जुकाम, नज़ला, खांसी, सर्दी लगा रहता है। तो इन सभी समस्याओं के treatment के लिए, स्पेशली जब नज़ला जुकाम होता है तो इसके treatment के लिए ये जो saline nasal solution आप देख रहे हैं एक बहुत कारगर medicine है, बहुत ही फ़ायदेमंद दवाई है। तो किस तरह की medicine है, किस तरह से काम करेगी, तो ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। मेरे साथ वीडियो में लगातार बने रहिए। दोस्तों, यहाँ जो आप देख रहे हैं ये saline nasal solution है, यानी इसके अंदर सैलिन नाम की medicine डाली हुई है। सैलिन के कंपोजिशन से इस medicine को बनाया गया है। दोस्तों, maxtra एस इसका ब्रांड नेम है। ये एक nasal spray है जो कि जुवेंटस ने इसको मैन्युफैक्चर किया है। दोस्तों, ये 20 ml की पैकिंग में आता है और ये काफ़ी इफेक्टिव medicine है। जब हमारे छोटे-छोटे बच्चों को nasal congestion हो जाता है, अचानक से मौसम बदलने की वजह से जब उनको सर्दी खांसी हो जाती है, कफ कोल्ड हो जाता है, नाक बंद हो जाती है, ब्लॉक नोज हो जाती है, नाक में म्यूकस जमा हो जाता है, जिससे बच्चे ठीक तरह से सांस नहीं ले पाते हैं और लगातार रोते हैं, काफ़ी परेशान करते हैं। तो दोस्तों, ऐसी स्थिति में ये maxtra S nasal spray बहुत इफेक्टिव medicine है। दोस्तों, इसका जो कंपोजिशन है सैलिन, ये इसका जो साल्ट है वो बहुत इफेक्टिव हो जाता है दोस्तों बच्चों के केस में, क्योंकि ये तुरंत ही नाक को खोलकर और बच्चों को इजी ब्रीथ कराता है, यानी ब्रीथ का जो फ्लो है उसको इजी कराता है, म्यूकस को ख़त्म करता है और नाक से बच्चों को सांस लेने में आसानी रहती है। दोस्तों, इसके साथ ही बहुत सेफ और इफेक्टिव medicine है। इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी बहुत कम देखने को मिलते हैं। साइड इफ़ेक्ट्स अगर किसी को हो जाता है तो नॉर्मल किसी बच्चे को इरिटेशन वगैरह हो सकता है, जनरली जो है इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं देखने को मिलते हैं। तो काफ़ी इफेक्टिव और सेफ medicine है। दोस्तों, इसका अगर हम यूज़ और डोज की बात कर लें तो जो हमारे बच्चे होते हैं, अगर उनको नज़ला जुकाम से वो परेशान है, नाक बंद है और इसके साथ ही बहुत ज़्यादा उनको प्रॉब्लम हो रही है, तब जो है आप अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार एक एक बूंद उनकी नाक में दिन में 2 से 3 बार तक डाल सकते हैं। दोस्तों, यहाँ आपको ध्यान रखना है कि medicine का खुद से यूज़ नहीं करना है, जैसे जिस तरह से आपके डॉक्टर बताते हैं उसी तरह से आपको यूज़ करना है, क्योंकि दोस्तों medicine अगर आप खुद से यूज़ करते हैं या अपने बच्चों को यूज़ कराते हैं तो इससे क्या है कि नुकसान हो सकता है। तो इसलिए इन सभी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, सभी सावधानियों को ध्यान में रखना है।
दोस्तों, थोड़ा सा मेडिसिन के बारे में जान लेते हैं। इंजेक्शन के यूज़ के लिए नहीं है, यहाँ साफ लिखा हुआ है नॉट फॉर इंजेक्शन, तो इंजेक्शन के लिए नहीं है। यहाँ इस मेडिसिन का मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस नंबर हो जाता है। यहाँ एक कॉशन है, रेड स्ट्रिप कॉशन, कि इस दवाई को बिना किसी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के आपको नहीं लेना है, ना बेचना है। तो ध्यान रखना है, डॉक्टर अगर प्रिस्क्राइब करते हैं तभी यूज़ करना है। दोस्तों, इसके साथ ही इसकी मार्केटिंग की है जुवेंटस हेल्थ केयर ने, मैन्युफैक्चर किया है बीबी मेड लैब्स इंडिया लिमिटेड ने। दोस्तों, यहाँ अगर हम कंपोजिशन की बात कर लें तो इसमें सोडियम क्लोराइड इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग 0.65% वेट बाय वॉल्यूम की फॉर्म में है, यानी सॉलिड मेडिसिन को लिक्विड में डिसॉल्व करके घोल के इस मेडिसिन को तैयार किया गया है। इसके साथ ही प्यूरिफाइड वाटर है जो कि अगेन इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग है, बेंजालकोनियम है, सॉल्यूशन है इसका, और इसके साथ ही दोस्तों प्रिजर्वेटिव वगैरह इसमें ये सब डाले हुए हैं। तो बेंजालकोनियम जो प्रिजर्वेटिव है ये इस मेडिसिन को खराब होने से बचाता है, इसकी लाइफ को मेंटेन रखने का काम करता है। दोस्तों, directed by the physician, doctor की सलाह से हो जाती है। स्टोर करने के लिए ध्यान रखना है कि जो स्टोर करते हैं आप जिस जगह पर, उस जगह का तापमान 30 डिग्री से ज़्यादा ना हो, यानी 30 डिग्री से नीचे के टेम्परेचर पर स्टोर करना है। सनलाइट वगैरह से बचाना है और मॉइस्चर से इसको बचाना है। दोस्तों, यूज़ करने से पहले मेडिसिन को अच्छी तरह से हिला लेना है ताकि जो कंपोजिशन है वो आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो सके और मेडिसिन अपने अच्छे रिजल्ट दे सके। दोस्तों, बच्चों की पहुंच से दूर रखना है कि बच्चे गलती से इसको निगल ना लें, खा ना लें, तो इन सभी चीज़ों का ध्यान रखना है। दोस्तों, इसको यूज़ करने से पहले आपको नाक को थोड़ा साफ कर लेना है, बच्चे की नाक को साफ करना है, उसके नोस्ट्रिल्स को साफ करना है, जो म्यूकस वगैरह है उसको हटा देना है साफ कपड़े से, और इसके साथ ही इसकी एक एक स्प्रे उनके नाक में यानी नोस्ट्रिल्स में करनी है। दोस्तों, इसको जिस तरह से डॉक्टर बताते हैं, दिन में एक बार, दो बार या तीन बार, जितना भी बताते हैं उतना आपको टाइमली यूज़ करना है। दोस्तों, अगर इसकी सील वगैरह टूटी हुई मिलती है तो इसको लेना नहीं है, हो सकता है मेडिसिन कंटामिनेट हो, और क्लोज करने के बाद ठीक तरह से इसका कैप लगा देना है, इसको टाइट कंटेनर करके अच्छी जगह में रखना है। दोस्तों, बाहरी यूज़ के लिए है, अल्कोहल फ्री है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि बहुत ही सेफ और इफेक्टिव मेडिसिन है, अल्कोहल फ्री है, बच्चों के लिए सेफ है और इसका जो यूज़ है वो सेफ है। तो दोस्तों, इस तरह की ये मेडिसिन है। अब इसका जान लेते हैं एमआरपी। दोस्तों, यहाँ अगर हम एमआरपी की बात करें तो ये अड़तीस रुपए में आपको सभी करों के साथ में मिल जाती है, जिसकी उत्पादन की डेट नौ दो हज़ार इक्कीस है और समाप्ति की डेट आठ दो हज़ार चौबीस है। दोस्तों, यहाँ नाइन टू थाउजेंड ट्वेंटी और एट टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तक इसकी लाइफ है। यहाँ इसको मैन्युफैक्चर किया है, बैच नंबर यहाँ हो जाता है। दोस्तों, मैं हमेशा अपनी वीडियोस में आपको बताता हूँ कि कभी भी आप कोई मेडिसिन खरीदते हैं तो आपको ये इसकी उत्पादन और समाप्ति की जो तारीख है वो देख लेनी चाहिए ताकि आप कोई ख़राब मेडिसिन लाने से बच सकें। और इसके साथ ही एमआरपी भी देख लेना चाहिए ताकि आपके ज़्यादा पैसे ना जाएं, यानी कोई आपसे ज़्यादा पैसे ना ले ले। तो दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन थी इस मेडिसिन के बारे में। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये जो जानकारी आपको दी है वो आपको पसंद आई होगी। जानकारी अच्छी लगी है दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे के बटन को दबा लीजिए और इसके साथ ही वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि आपके अपने रिलेटिव्स, परिवार, दोस्तों के काम भी ये हेल्पफुल जानकारी आ सके। दोस्तों आप देख रहे थे unique medicine यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो में इतना ही है दोस्तों, मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक सेफ रहिए, अपना ख्याल रखिए और हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही मेडिसिन लीजिए, खुद से कभी भी मेडिसिन मत लीजिए वरना आपको नुकसान हो सकता है। तो guys thanks for watching this video, good bye, जय हिंद।